जय हिंद दोस्तों, आज हम जानेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में। मुगल बादशाहों में औरंगजेब आखिरी बादशाह था। उसने भारत के एक बहुत बड़े हिस्से पर नियंत्रण स्थापित कर लिया था। 1707 में उसके मृत्यु के बाद बहुत सारे मुगल सूबेदार और बड़े बड़े जमींदार अपनी ताकत दिखाने लगे थे। उन्होंने अपने क्षेत्रीय रियासत कायम कर ली थी। जैसे जैसे विभिन्न भागों में ताकतवर क्षेत्रीय रियासत सामने आने लगी, दिल्ली अधिक दिनों तक प्रभावी केंद्र के रूप में नहीं रह सकी। अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध तक राजनीतिक क्षितिज पर अंग्रेज के रूप में एक नई ताकत उभरने लगी थी। जैसे कि आप जानते हैं कि अंग्रेज शुरुआत में एक छोटी सी व्यापारिक कंपनी के रूप में भारत आए थे और यहाँ के इलाकों पर कब्जे में उनकी ज़्यादा दिलचस्पी नहीं थी। फिर ऐसा क्या हुआ कि वे विशाल साम्राज्य के स्वामी बन बैठे। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे संभव हुआ भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की आगमन। ईस्ट इंडिया कंपनी एक निजी व्यापारिक कंपनी थी जिसने 1600 ईस्वी में शाही अधिकार पत्र द्वारा व्यापार करने का अधिकार प्राप्त कर लिया था, जिसकी स्थापना 1600 ईस्वी के अंतिम दिन महारानी एलिजाबेथ प्रथम के एक घोषणा पत्र द्वारा हुई थी। यह लंदन के व्यापारियों की कंपनी थी जिसे पूर्व में व्यापार करने का एकाधिकार प्रदान किया गया था। कंपनी का मुख्य उद्देश्य था धन कमाना। कंपनी ने सबसे पहले व्यापार की शुरुआत मसालों वाले द्वीपों से की। 1608 ईस्वी में उसका पहला व्यापारिक पोत सूरत पहुंचा, परंतु पुर्तगालियों के प्रतिरोध और शत्रुतापूर्ण रवैये ने कंपनी को भारत के साथ सहज ही व्यापार शुरू नहीं करने दिया। पुर्तगालियों से निपटने के लिए अंग्रेजों को डच ईस्ट इंडिया कंपनी से सहायता और समर्थन मिला और दोनों कंपनियों ने एक साथ मिलकर पुर्तगालियों से लंबे अरसे तक जमकर तगड़ा मोर्चा लिया। फिर 1612 ईस्वी में कैप्टन बोस्टन के नेतृत्व में अंग्रेजों के एक जहाजी बेड़े ने पुर्तगाली हमले को कुचल दिया और अंग्रेजों की ईस्ट इंडिया कंपनी ने सूरत में व्यापार करना शुरू कर दिया। फिर 1613 में कंपनी को एक शाही फरमान मिला और सूरत में व्यापार करने का उसका अधिकार सुरक्षित हो गया। 1622 ईस्वी में अंग्रेजों ने हॉर्मुज पर आक्रमण कर दिया, जिसके फलस्वरूप वे पुर्तगालियों के प्रतिशोध या आक्रमण से पूरी तरह सुरक्षित हो गए। व्यापार में ईस्ट इंडिया कंपनी के इस एकाधिकार का कई अंग्रेज व्यापारियों ने विरोध किया और सत्रहवीं शताब्दी के अंत में the Indian company trading to the East Indies नामक एक प्रतिद्वंदी संस्था की स्थापना की। नई और पुरानी दोनों कंपनियों में कड़ी प्रतिद्वंदिता चल पड़ी, जिसमें पुरानी कंपनी के पैर उखड़ने लगे। किंतु भारत और इंग्लैंड दोनों ही जगह अत्यंत कट्टू और अप्रतिष्ठाजनक प्रतिद्वंदिता के बाद 1708 ईस्वी में समझौता हुआ, जिसके अंतर्गत दोनों को मिलाकर एक नई कंपनी बना दी गई, जिसका नाम रखा गया the United Company of the Merchants of England trading to the East Indies. यह संयुक्त कंपनी बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से मशहूर हो गया। डेढ़ सौ वर्षों में वह मात्र एक व्यापारिक निगम न रहकर एक ऐसी राजनीतिक एवं सैनिक संस्था बन गई जिसने संपूर्ण भारत पर अपनी प्रभुत्ता स्थापित कर दिया।